So hi guys, I welcome you to my class again. तो बेटा अभी तक अपनी दो क्लास हो चुकी है एंड आज हमारी थर्ड क्लास है। अभी तक हमने जो पढ़ा उसको हम रिवाइज करेंगे पहले, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। कल मैंने आपको कुछ होमवर्क भी दिया था, वो होमवर्क भी आज हम डिस्कस करेंगे, पर उसके पहले हमने अभी तक जो पढ़ा है ना हम वो रिवाइज कर लेते हैं। चलो आ जाओ। तो ये क्लास नोट्स अपने बेटा, इससे हमने पढ़ाई की थी। क्लास नोट्स गूगल ड्राइव पर अपलोड हो गए थे, जो बच्चे क्लास के बच्चे उनको मिल गए होंगे, ठीक है, ओके, मिल गए होंगे उनको, है ना। चलो ठीक है। तो बेटा अपन ने पढ़ा था कल कि क्या पढ़ा था अपन ने कि फाइनेंस बिल कब आता है, फर्स्ट फेब को आता है, फिर वो एनेक्ट होता है और वो जाके फाइनेंस एक्ट बनता है। फाइनेंस एक्ट 22 आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, जो कि आपका एग्जाम का प्रीवियस ईयर कौन सा है, वन फोर ट्वेंटी टू से लेके thirty one three twenty three तक, प्रीवियस ईयर 22-23। एंड आपके एग्जाम के लिए जो असेसमेंट ईयर है वो कौन सा है, वो है आपका ए वाई 23-24, ठीक है। फिर हमने लॉ और एक्ट में डिफरेंस समझा था, लॉ वाइडर होता है, एक्ट थोड़ा नैरोअर होता है। लॉ में सब चीजें आती है, act, notification, rules, circular, case law सब आते हैं। सर एक्ट और रूल्स में क्या डिफरेंस है? एक्ट में सब बताता है कि कौन सा प्रोविजन लगने वाला है, कैसे कौन सी इनकम टैक्स होने वाली है, कैसे आपको काम करना है। प्रोविजन कहाँ लिखे होते हैं? एक्ट में। उस चीज को कैसे करना है, कोई भी पर्टिकुलर चीज कैसे करनी है वो रूल्स में लिखा होता है, करेक्ट, ओके। फिर हमने पढ़ा था नोटिफिकेशन और सर्कुलर। सर्कुलर सिर्फ डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होता है, जो डिपार्टमेंट क्लैरिफिकेशन देता है, बट नोटिफिकेशन दोनों पे बाइंडिंग होता है, department as well as assessee, okay. फिर हमने पर्सन डेफिनेशन पढ़ी थी, पर्सन में कौन कौन आता है, सात लोग आते हैं, individual, H F, A O P, B O I, A J P और अपना क्या बोलते हैं फर्म, एल एल पी, ठीक है, और ये सब आते हैं। इसके बाद बेटा हमने ये चीज पढ़ी थी कि एओपी और बीओआई में डिफरेंस क्या है। एओपी क्या होता है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स होते हैं, और बीओआई बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। तो एओपी में कोई भी आ सकता है, कोई भी इनका इसका पार्ट बन सकता है। एक फर्म, एक कंपनी और एक इंडिविजुअल बन के मिलके भी एक एओपी बना सकते हैं। पर बीओआई में सिर्फ सिर्फ बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, मतलब सिर्फ इंडिविजुअल्स रह सकते हैं इसमें, करेक्ट। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं पढ़ा रहा हूं तो दिख नहीं रहा है क्या आपको बेटा? कुछ मूवमेंट नहीं हो रहा है। एक मिनट एक मिनट रुक जाओ। विकेश आप बोल रहे हो आपका रिफ्रेश कर लो, बाकी लोग मुझे बताओ कि सब सही है, चल रहा है कि नहीं, सब प्रॉपरली चल रहा है कि नहीं, बता दो मुझे एक बार। सब प्रॉपर है ना, कोई इशू तो नहीं है ना? अच्छा चलो ठीक है बेटा, आप रिफ्रेश कर लो एक बार ना, बिकेश आप रिफ्रेश कर लो, ठीक है। चलो तो फिर हमने सर टैक्स रेट्स के बारे में पढ़ाई की थी। टैक्स रेट्स में क्या होता है, ठीक है, अपने स्लैब रेट्स पढ़े थे, वो अपन देखते हैं अभी एक, एक बार स्लैब रेट्स, है ना। फिर हमने सरचार्ज देखा था, तो स्लैब रेट्स हमने देखे थे सर कि individual H U F, A O P, B O I, A J P, अगर रेसिडेंट है नॉन रेसिडेंट है, इनको लगता है अगर 2.5 लाख तक के इनकम है तो nil, 2.5 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20% and above 10 lakh 30%, ठीक है। सर जो सीनियर सिटीजन, सॉरी, जो सीनियर सिटीजन है और रेसिडेंट है, जो सीनियर सिटीजन है और रेसिडेंट है जिनकी एज 60 और मोर है, उनके लिए बेसिक एग्जेम्पशन जो लिमिट है वो 3 लाख तक की है। तो up to 3 lakh nil, 3 lakh to 5 lakh 5% and 5 lakh to 10 lakh 20% and greater than 10 lakh 30%। Okay sir, super senior citizen होते हैं, सुपर सीनियर सिटीजन, ठीक है, उनकी टोटल इनकम होती है, मतलब उनकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट होती है अप टू 5 लाख। तो up to 5 lakh there is no tax, nil. 5 lakh से ऊपर up to 10 lakh it is 20% and total income greater than 10 lakh 30%। और जिनका सिक्सटीएथ या एटीएथ बर्थडे फर्स्ट अप्रैल 23 को भी फॉल होगा ना, वो भी हम मानेंगे कि प्रीवियस ईयर 22-23 में ही वो 60 या 80 ईयर्स के हो गए हैं और उनको हायर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट का बेनिफिट मिल जाएगा। Correct, okay sir. Sir firm, LLP, local authority, इनके लिए टैक्स रेट कितना था? 30% टैक्स रेट था इनके लिए। एंड सर कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए, इनके लिए अगर अप टू 10,000 है तो 10%, 10,000 के ऊपर up to 20,000 20% and greater than 20,000 30%। Okay, company में बात कर लेते हैं सर। कंपनी में फॉरेन कंपनी है तो 40% सीधे सीधे, क्या है, फॉरेन कंपनी तो 40%, फॉरेन कंपनी तो 40%। सर डोमेस्टिक कंपनी के लिए अगर प्रीवियस ईयर 2021, अगर प्रीवियस ईयर 2021 में उनका टर्नओवर अप टू 400 सीआर है तो 25% है, अगर इसके ऊपर गया तो 30%, ठीक है, right, okay sir. Previous year 2021 का टर्नओवर हमको क्या हमेशा क्वेश्चन में दिया रहेगा? यस, आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, उसके हिसाब से आपको फिर सॉल्व करना है। आप कंपनी जब भी कंपनी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना और आपको टैक्स निकालने बोलेगा अगर, तो उस क्वेश्चन में आपको बताएगा कि प्रीवियस ईयर 2021 में टर्नओवर कितना था कंपनी का, करेक्ट, ओके। चलो सर सरचार्ज की बात कर लेते हैं। सरचार्ज में हमने पढ़ा था कि जब टोटल इनकम में triple one A, one one two A, dividend and one one two, ये चार इनकम नहीं होती, तब क्या होता है सर? 50 लाख के ऊपर अप टू 1 करोड़ 10%, 1 करोड़ के ऊपर अप टू 2 करोड़ 15%, 2 करोड़ के ऊपर up to 5 crore 25% and greater than 5 crore पे 37%, राइट। अगर ये सब इनकम नहीं है अपने पास, triple one A, one one two A, dividend and one one two, ठीक है। बट अगर ये चारों इनकम रहेगी तो हमने क्या बोला था कि सर इनके ऊपर मैक्सिमम सरचार्ज जो लग सकता है that is 15%। तो अगर टोटल इनकम 2 करोड़ के ऊपर जाती है तो जो आपकी triple one A, one one two A, one one two and dividend income है उस पर फिफ्टीन परसेंट लगेगा, बाकी इनकम पे ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर वो टू सी आर के ऊपर है तो, ठीक है। अब ये कंसेप्ट पे बच्चों को मैंने होमवर्क दिया था, ठीक है, और बहुत सारे बच्चे इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हुए थे, तो पहले अपन होमवर्क डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं ये कंसेप्ट आपको एक मिनट में फिर से पूरा समझा देता हूँ, है ना। ये बच्चों को बहुत कंफ्यूजन हो रहा है इसमें, कोई बात नहीं, मतलब ऐसे मुझे डाउट नहीं आया, पर मुझे समझ में आ गया था उस दिन कि यार थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन रह गया है, तो आज मैं एकदम बढ़िया से इसको क्लियर कर दूंगा। पर पहले अपन होमवर्क डिस्कस कर लेते हैं। तो आपने होमवर्क किया क्या बेटा? जल्दी बताओ मुझे, होमवर्क किया क्या आपने? यस, किया होमवर्क, वेरी गुड। चलो आंसर्स देखते हैं, आंसर देखते हैं, ठीक है। ये आपके आंसर्स है। अभी मैं आंसर जो लिखा हूं मैंने, इसमें आपको कौन से नंबर में डाउट है? देखो मैंने one two three four five six seven eight nine लिखा है इसमें, तो कौन सा आपका गलत है देखो, आप चेक करो आपके आंसर से, ठीक है। जल्दी चेक करो कौन सा आंसर में डाउट है आपको, बताओ। Yes yes, exactly two C R रहेगी तो फिफ्टीन परसेंट रहेगा। Very good Juhi, very good. Madhur का ऑल करेक्ट है, वेरी गुड। किसके किसके हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो बताओ? राजपूत सूरज को फिफ्टीन फिफ्थ में डाउट है, okay done, all correct. Gopal Krishna Gopal के भी ऑल करेक्ट है। नारायण अश्वत्थ, अश्वत्थ के नंबर वन में डाउट है उसको, बाकी सब करेक्ट है उसके, ऑल करेक्ट। रूपाली के भी, अर्पिता के भी, क्या बात है, क्या बात है, ओहो ओहो ओहो, वेरी गुड। अंजलि को सेवेंथ में डाउट है, क्या बात है, ओहो हो हो। सर माधवी को फाइव सिक्स सेवन में प्रॉब्लम है, ठीक है, ओके ओके, सेवेंथ में प्रॉब्लम है। अच्छा सेवेंथ में आपको <laughs> अच्छा अच्छा ठीक है, ओके, सेवन में बहुत बच्चों को दिक्कत हुई, करेक्ट करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। आपने इसमें सेवेंथ में ये वाली इनकम पे भी फिफ्टीन परसेंट लगा दिया होगा ना, राइट, ठीक है, मैं करवाता हूँ सब सही करवाता हूँ। कुछ कुछ बच्चों का सेवेंथ गलत हुआ है, ओके, कोई दिक्कत नहीं बेटा। अभी ना मैं आपको एक बार पूरा ये पॉइंट क्लियर कर देता हूँ, फिर अपन आगे बढ़ते हैं इस पे, ठीक है, ओके। अब मेरे बात ध्यान से सुनना, एकदम एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है। आप लोग को पता नहीं, क्योंकि होता है जब स्टार्टिंग में अपन फर्स्ट टाइम में कंसेप्ट पढ़ते हैं ना, थोड़ा कंफ्यूजन होता है हमको, राइट। पर बहुत सारे बच्चों के ऑल करेक्ट हुए, मतलब बहुत सारे सेवेंटी परसेंट बच्चों के ऑल करेक्ट हुए, तो I am very glad, अच्छी बात है। पर जो कुछ बच्चों को डाउट है उनको मैं समझा देता हूँ एक बार, चिंता मत करो बेटा, आ जाओ इधर आ जाओ, ठीक है। सबसे पहले ध्यान से सुन मेरे तरफ, इधर देखो, इधर आओ, इधर देखो, देखो इधर, है ना।
अब सुनो एक बार, ठीक है बेटा, अपन ने क्या बात किया कि नॉर्मली हमने जो टैक्स मतलब सरचार्ज रेट की बात की थी उस पर बात करते हैं अपन, जो नॉर्मली सरचार्ज की बात की थी सर, अगर 50 लाख के ऊपर है ना, ग्रेटर देन 50 लाख है तो हमने बोला 10%, ठीक है। 1 CR के ऊपर है तो 15%। सर थोड़ा जूम जूम कर देता हूँ, 2 CR के ऊपर है तो हमने बोला था 25% और 5 CR के ऊपर है तो 37%। ये हमने नॉर्मली बात की थी, ये नॉर्मली है, करेक्ट, ओके सर, ये नॉर्मली है। अब क्या हुआ ना, हमने ये नॉर्मली कब बात की थी, जब इनकम में ये ट्रिपल वन A, one one two A, one one two and dividend नहीं था, तब हमने ये बात की थी। जब ये चारों इनकम हमारे इनकम में नहीं थी, ये चारों इनकम नहीं थी, करेक्ट, ओके, यस सर। अब सर इशू क्या आया ना कि जब ये चारों इनकम आई ना, triple one A, one one two A, one one two और डिविडेंड, ये चारों इनकम जब आई ना तो हमने क्या बोला कि इस पे मैक्सिमम सरचार्ज जो लगना चाहिए ना वो ना 15% लगना चाहिए। इस पे मैक्सिमम सरचार्ज 15% लगना चाहिए। मतलब इन चारों इनकम पे कौन से दो सरचार्ज नहीं लगना चाहिए, एक तो है 25% और 37%, ये इन पे नहीं लगना चाहिए। इसको हम क्या बोलते हैं इन दोनों को, इसको हम हायर सरचार्ज भी बोलते हैं और इसको हम एनहेंस्ड सरचार्ज भी बोलते हैं, ठीक है। हमने बस क्या बोले कि ट्रिपल वन है, one one two A, one one two and dividend, ये चार इनकम पे ना जो ये हायर सरचार्ज है वो नहीं लगना चाहिए, ठीक है। अब मुझे बताओ ये वाली दिक्कत कब आएगी, ये जो इशू आएगा अपने को कब आएगा, जब इनकम 2 करोड़ के ऊपर जाएगी। हमको 25% और 37% में इशू कब जाएगा, जब इनकम हमारी 2 CR के ऊपर जाएगी। मतलब 2 CR के नीचे सब सॉर्टेड है, जब इनकम 2 CR के नीचे है तब तक तो सब सॉर्टेड है ना यार, तब तक टेंशन थोड़ी है अपने को, तब तो सब नॉर्मली चलेगा। अगर हमारी टोटल इनकम 2 CR के नीचे है तो ये 25 37% का पंगा ही नहीं है कुछ, ये 25 37% का पंगा ही नहीं है कुछ, राइट राइट। अब एक बात ध्यान से सुनना और, ठीक है, हमने क्या बोला ना बेटा, हम बस यही चाहते थे कि इन चारों इनकम पे कभी भी हायर सरचार्ज ना आए, इन चारों इनकम पे कभी भी 25% 37% ना आए, ये चाहते थे, ठीक है। तो हमने जब भी हम टोटल इनकम देखेंगे ना अपनी, तो उसको हम क्या कर रहे थे कि दो हिस्सों में बांट दे रहे थे। टोटल इनकम को उठा के हम दो हिस्सों में बांट रहे थे। क्यों? एक इनकम कौन सी, ये चारों इनकम, ठीक है, अलग वाली इनकम, और एक इनकम हमारी नॉर्मल इनकम, ठीक है। इस इनकम पे, इस इनकम पे कभी भी मैक्सिमम सरचार्ज जो लगेगा वो 15% लगेगा, मैक्सिमम सरचार्ज, ठीक है। और बची हुई इनकम में फिर हम देखेंगे कि वो किस एरिया में फॉल कर रहे हैं, ठीक है। तो जब भी आप टोटल इनकम निकालोगे ना तो आप दो हिस्सों में बांटोगे इसको, ठीक है, triple one A, one one two A, dividend और वन वन टू, ठीक है। जब इनकम टू सी आर के ऊपर जा रही है तब की बात है ये ना, जब इनकम टू सी आर के ऊपर जा रही है तब की बात है, ठीक है। इस पे मैक्स सरचार्ज कितना लग सकता है सर? 15%, बात खत्म। सर अब जो अदर इनकम बचेगी ना हमारे पास, अदर इनकम, अदर इनकम बची, अब उसमें हम देख लेते हैं कि वो किस एरिया में फॉल कर रही है, वो किस एरिया में फॉल कर रही है। अगर वो बची हुई इनकम जो है वो फाइव सी आर के ऊपर फॉल कर रही है तो हम 37% लगा देंगे। अगर टू सी आर के ऊपर फॉल कर रही है तो 25%, और टू सी आर के नीचे फॉल कर रही है तो 15%। सर अब टू सी आर के नीचे आप 15% बोल रहे हैं, सर वन सी आर के नीचे फॉल करे तो, तो भी 15%। तो कुछ ऐसा नहीं है कि वन सी आर के नीचे 10% हो जाएगा, नहीं नहीं, टू सी आर के नीचे आई ना तो 15%, टू सी आर के नीचे कुछ भी हो, टू सी आर, ये लिख लो आपको लिखना है तो, टू सी आर के नीचे कुछ भी हो इसमें हमेशा 15% ही लगेगा, करेक्ट, ये बात समझी, ठीक है। अब सर हम बात कर रहे हैं triple one A one one two A dividend के बारे में और वन वन टू के बारे में। इसमें मैक्स सरचार्ज 15% लग सकता है, ये बात की हमने, ठीक है। अगर मैक्स 15% लग सकता है मतलब उससे कम भी तो लग सकता है ना। अगर टोटल इनकम ही आपकी टू सी आर के नीचे है, अगर आपकी टोटल इनकम ही टू सी आर के नीचे है तो फिर तो भाई कोई पंगा ही नहीं है ना ये सब। जैसे एग्जाम्पल में आओ यहाँ पे, जैसे ये वाला जो एग्जाम्पल है आपका 1.8 सी आर वाला फिफ्थ वाला एग्जाम्पल, ठीक है। अब यहाँ 1.8 सी आर है मतलब टू सी आर के नीचे है, मतलब यहाँ पे हमेशा 15% ही लगने वाला है। तुम चुपचाप से दोनों इनकम पे 15 लगा दो, टेंशन ही नहीं है, कोई टेंशन नहीं है इस पे।
जब इनकम 1.5 सीआर है तो 1 करोड़ के ऊपर है और 2 करोड़ के नीचे है, चुपचाप 15 लगा दो, क्या टेंशन तुमको? क्योंकि जब 2 सीआर के ऊपर जाएगा मामला तब गड़बड़ है ना। जब तक 2 सीआर के ऊपर नहीं गया तब तक मामले में टेंशन नहीं अपने को, तब तक कोई टेंशन नहीं है, राइट। 90 लैक्स, अभी इनकम 1 सीआर के ऊपर गई नहीं है, तो मतलब 50 लाख के ऊपर इनकम है। अब कोई भी इनकम रहे हम 10% ही लगाएंगे ना बेटा, हम क्यों सोचेंगे 15 और 25 का, 15 का भी क्यों सोचेंगे हम, राइट। सर हिमांशु पूछे टोटल इनकम 1 सीआर है और ट्रिपल वन है 60 लैक्स है, इसमें क्या होगा 0 या एन फिफ्टी? नहीं बेटा, अरे तुम लोग, तुमने हमेशा इसको बाइफर्केट क्यों कर रहे हो हमेशा? 1 सीआर 2 सीआर के नीचे जब भी है तब तो बाइफर्केट करने की जरूरत है ही नहीं। बेसिकली जब 2 सीआर के नीचे है, अपन अपने इस पे आओ, नोट्स पे आओ, जब इनकम 50 लाख से ऊपर 1 सीआर तक के, क्या मैंने यहाँ बाइफर्केट किया है? मैंने यहाँ पे बाइफर्केट किया है कुछ क्या? नहीं, उस पर 10% नॉर्मली लग जाएगा 50 लाख के ऊपर 1 सीआर तक। जब 1 सीआर के ऊपर है अप टू 2 करोड़, तब मैंने नॉर्मली 15% बोला है। इसमें क्या मैंने बाइफर्केट किया है क्या? नहीं ना, जरूरत ही नहीं है। हम बाइफर्केट क्यों कर रहे हैं? जब हमारा इनकम 2 सीआर के ऊपर जा रहा है ना, जब हमारा इनकम 2 सीआर के ऊपर जा रहा है तो हमको टेंशन है कि ये जो 4 इनकम है ना, इस पे कभी भी 25% नहीं लगना चाहिए, इस पे हमेशा 15 लगना चाहिए, इसलिए हम बाइफर्केट कर रहे हैं। अगर आपकी इनकम 2 सीआर के नीचे है तो बाइफर्केट क्यों करेंगे बेटा, जरूरत ही नहीं है ना, समझे क्या? हाँ, साफ साफ लिखा है अपन ने, राइट। अगर इनकम 2 सीआर के ऊपर जाएगी तो फिर हम बाइफर्केट करेंगे, और बाइफर्केट करेंगे भी तो हमने समझ लिया एक रूल कि इस पे सरचार्ज लगेगा मैक्सिमम 15%, ठीक है, ठीक है, इस पे 15 ही लगेगा 2 सीआर के ऊपर गई तो। बची हुई इनकम पे हम देखेंगे कितनी बची है। 5 सीआर के ऊपर रही 37 लगाएंगे, 2 सीआर के ऊपर रही 25 लगाएंगे, अगर 2 सीआर के नीचे रही कुछ भी रही हम 15 लगा देंगे, ठीक है, ओके, सिंपल। अब ये जो तुम्हारा ये मैंने फॉर्मूला बना के दिया तुमको, इसको लिख लो एंड I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया है। मुझे बस एक बार हेडसअप दे दो तुम लोग कि समझ गया क्या सब कुछ, ठीक है। फिर अपन आगे बढ़ेंगे आज, और आज भी इसके एग्जाम्पल्स कुछ होमवर्क दूंगा मैं तुमको, 10 एग्जाम्पल और करके आ जाना एक बार, तो तुम्हारा पूरा क्लियर हो जाएगा, है ना, ठीक है। और इसके अलावा कोई डाउट बचा भी होगा ना तो अपने ग्रुप पे तुम पूछना, ग्रुप पे समझा दूंगा तुमको, राइट। ऐसा नहीं है कि मैं समझाऊंगा नहीं, इसके बाद भी डाउट बचा होगा ग्रुप पे समझा दूंगा। भाई है आखिरी तक, भाई आया है करा के जाएगा, ये बात समझ लो, ठीक है।
Okay, all clear, very good very good very good. आ जाओ आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अपन सरचार्ज में ही आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। चलो, और ये तुम लिख भी सकते हो और तुम्हारे पास क्लास नोट्स तो आएंगे ही, इसकी चिंता नहीं है तुमको, ठीक है। अ, शेष अभी तीन एग्जाम्पल देता हूँ बेटा, पर इसी एक एग्जाम एक पॉइंट पर अपन बहुत टाइम लगा चुके हैं। मैं आपको होमवर्क दूंगा ना एग्जाम्पल में, तब आप समझ जाओगे, तब सॉल्व करके आना, दिक्कत हुई तो अपन फिर से बात कर लेंगे कल, ठीक है। चलो, firm, LLP, local authority, cooperative society कितना है? जब भी टोटल इनकम वन सीआर के ऊपर है तो ट्वेल्व परसेंट, इसमें फिर कोई टेंशन नहीं है, सीधे ट्वेल्व परसेंट, बाकी सब खत्म। एक करोड़ के ऊपर गई, वन सीआर के ऊपर ट्वेल्व परसेंट, बात खत्म। वन सीआर के ऊपर गई, ट्वेल्व परसेंट, बात खत्म, ठीक है। चलो सर कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं। कंपनी, अगर आपकी total income greater than one CR up to ten CR है, greater than one CR up to ten CR, अगर ये फॉरेन कंपनी है तो टू परसेंट, डोमेस्टिक कंपनी तो सेवन परसेंट, ठीक है। If total income is greater than ten CR then foreign company है तो फाइव परसेंट, डोमेस्टिक कंपनी तो ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। तो हमको याद कैसे रखना है इसको, याद नहीं होता है जल्दी, अपने को याद कैसे करना है, टू फाइव सेवन ट्वेल्व, बोलो मेरे साथ, टू फाइव सेवन ट्वेल्व, बोलो एक बार, two five seven twelve, two five seven twelve, कैसे आता है ये ध्यान रखो एक बार। टू प्लस फाइव किया तो कितना आता है बेटा, सेवन आता है, ठीक है, और सेवन प्लस फाइव करोगे तो कितना आता है, ट्वेल्व आता है, ठीक है। तो ऐसे आपको याद करना है, टू फाइव सेवन ट्वेल्व, ओके, है ना। अभी सर यहाँ पे कम वाला किसको लग रहा है, ज्यादा वाला किसको लग रहा है, कैसे याद करेंगे? तो देखो मैंने कैसे याद किया बचपन से, जब से मैं पढ़ रहा था तब से मैंने कैसे याद किया था कि देखो फॉरेन कंपनी को टैक्स रेट कितना है फोर्टी परसेंट और डोमेस्टिक कितना है ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट, ठीक है। फॉरेन कंपनी को फोर्टी परसेंट, डोमेस्टिक को ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट, तो इसका मतलब फॉरेन कंपनी को टैक्स रेट ज्यादा लगा रहे हैं अपन, फॉरेन कंपनी को टैक्स रेट ज्यादा लगा रहे हैं तो हम उनको सरचार्ज कम लगाएंगे, तो हम उनको सरचार्ज कम लगाएंगे, सिंपल। तो कितना लगाएंगे उनको टू फाइव, और हमारी डोमेस्टिक को लगाएंगे सेवन और ट्वेल्व, बात खत्म, राइट। तुम ऐसे याद कर लो, तुमको पूरा याद हो ही जाएगा, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। मेरे को तब से आता है जब से हम पढ़ रहा तब से, सोचो, ठीक है। अब आते हैं बेटा अपन कुछ स्पेशल रेट्स ऑफ टैक्स पे, ये पढ़ेंगे अपन, ठीक है। सरचार्ज आपको याद हो जाएंगे और सरचार्ज का टेंशन मत लो, सरचार्ज आपको धीरे धीरे समझेगा, धीरे धीरे याद रहेगा। अभी जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे बहुत सारे तो सब जगह काम आएगा ना ये, तो बार बार रेफर करोगे तो पूरा याद ही हो जाएगा एकदम, ठीक है। चलो अब स्पेशल रेट्स ऑफ टैक्स की बात करते हैं। सर सेक्शन वन वन टू में क्या लगता है, कैपिटल गेन।
ठीक है, सेक्शन 112 में लगता है कैपिटल गेन, राइट। अब सर 112 ए में लगता है capital gain on transfer of, ठीक है। तो अभी एक बहुत ही लेमैन्स लैंग्वेज में समझा दूं आपको, 112 तो छोड़ दो एक बार के लिए, पहले 112 ए और ट्रिपल वन ए समझ लो, फिर बाकी बाद में समझना, ठीक है। मैंने उस दिन भी आपको ये बात बोली थी, 112 ए मतलब एकदम आसान भाषा में शेयर मार्केट वाली इनकम, शेयर मार्केट वाला लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ऐसा बोलता हूं इसको, शेयर मार्केट वाला लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ठीक है, जो शेयर मार्केट में हुआ आपको, ठीक है। और ट्रिपल वन ए को बोलूं मैं शेयर मार्केट वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, ठीक है। इसे याद करने में बहुत आसानी होगी आपको, ट्रिपल वन ए 112 ए क्या है, ठीक है। अब पढ़ते हैं इसको। 112 ए होता है on transfer of equity shares in a company, okay, units of an equity oriented fund और यूनिट्स ऑफ बिजनेस ट्रस्ट, ठीक है। क्या होता है 112 A? Long term capital gain on transfer of equity shares in a company, जो इक्विटी शेयर्स होते हैं, listed equity shares, units of an equity oriented fund, एक वो म्यूचुअल फंड्स होते हैं ना, वो इक्विटी ओरिएंटेड, डेट ओरिएंटेड ऐसे होते हैं, तो इक्विटी ओरिएंटेड फंड, ठीक है, और units of business trust. Triple one लगता है सर किसको? वही सेम चीज है, STCG on transfer of equity shares in a company, units of an equity oriented fund and units of business trust, ठीक है। तो ये याद करना तो मुश्किल है हमारे लिए, हम कैसे याद करेंगे भैया? शेयर मार्केट वाला लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है ये, बस, ठीक है, सिंपल। ओके सर, 112 वाला लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन क्या है? सेक्शन 112 वाला लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन क्या है सर? ये है अदर देन सेक्शन 112A, ये है अदर देन सेक्शन 112A। मतलब क्या कि सर 112A को छोड़ के जो दूसरा वाला कैपिटल गेन है, तो शेयर मार्केट वाला छोड़ के बाकी सारे कैपिटल गेन 112 में आते हैं। मतलब अगर मैं एलटीसीजी की बात करूं आपके सामने, तो शेयर मार्केट वाला काय में आता है 112A में, और अदर्स वाले काय में आते हैं सर बाकी 112 में, इसको छोड़ के बाकी सारे। मतलब आपने प्रॉपर्टी बेचे, बिल्डिंग बेचे, लैंड बेचे, कोई आपका एसेट बेचे, कार बेचे, आपका सीए की डिग्री बेच दिए, वैसे डिग्री बिकती नहीं सीए की, पर फिर भी कुछ भी बेचे आपने तो आपको आएगा वन वन टू में, राइट। अब सर वन वन टू में रेट कितना है? वन वन टू में रेट है बेटा twenty percent. Long term capital gain one one two में ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है। इसको और डिटेल में पढ़ेंगे अपन बाद में कैपिटल गेन चैप्टर में। सर वन वन टू ए में रेट कितना है सर? टेन परसेंट, वो भी काहे पे? L T C G greater than rupees one lakh. ये समझते हैं सर क्या मतलब सर वन लाख के ऊपर वाला एल टी सी जी पे टेन परसेंट मतलब क्या सर? ये वन वन टू ए कब आया था आपको अगर थोड़ा सा भी अंदाजा होगा तो फाइनेंस एक्ट एटीन में आया था ये, जब दो हज़ार अठारह का बजट आया था ना, टू थाउजेंड एटीन का जब बजट आया था ना उसमें आया था ये। उसके पहले long term capital gain equity shares पे हमेशा के लिए एग्जाम था, कोई टेंशन ही नहीं था हमको, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या हुआ कि एक दिन निर्मला जी आई, वो बोली कि अब तो हम long term capital gain equity shares पे भी लगाने वाले हैं। सब लोग टेंशन में आ गए कि यार हमारे इक्विटी शेयर्स पे भी लग जाएगा अब तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो सब चिल्लाने लग गए कि यार आपने पहले बोले थे कि इस पे एग्जेम्प्ट है, इसलिए हमने इतने साल क्या किया, इसलिए हमने इतने साल इस पे पैसे लगाए अपने, ठीक है, क्योंकि हमको पता था हमारा कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट है। अब आप बोल रहे हो मैडम कि अभी अभी टैक्सेबल है, ऐसे कैसे चलेगा? तो उन्होंने उस टाइम पे क्या किया था बता रहा हूँ आपको। उन्होंने ये बोला कि देखो मैं वन टू एटीन को ये बात बोल रही हूँ आपसे, मतलब फर्स्ट फरवरी एटीन को ये बात बोल रही हूँ आपसे, बजट दो हज़ार अठारह में, ठीक है। आज तक के जो गेन हुआ है, मतलब आपने जब से लगाया है तब से आज तक जो गेन हुआ है ना, उस पर टैक्स नहीं लूंगी मैं आपसे। जो आज तक इस पर टैक्स लगाए उस पर आपसे टैक्स नहीं लूंगी, मतलब जो इनकम हुई है आज तक, गेन हुआ है जो आज तक, उस पर मैं आपसे टैक्स नहीं लूंगी। आज के बाद जो भी गेन होगा उस पर टैक्स लूंगी बस। सब बोले कैसे आप बताओ। तो उन्होंने क्या बोली कि देखो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, मान लो शेयर्स का, जैसे हम रिलायंस के शेयर मान लो कितने के लिए होंगे, आपने दस रुपए के लिए होंगे, ठीक है। अभी आपका रिलायंस का शेयर कितने का है, अभी रिलायंस का शेयर आपका है, यहाँ पे फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लिख रहा हूँ बेटा मैं, एफ वी ओ सी, ठीक है। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितने का है अभी रिलायंस का शेयर, अभी छब्बीस सत्ताईस सौ रुपये का है ना, छब्बीस सौ रुपये का हमने लेते हैं सौ रुपये मान लेते हैं, हंड्रेड रुपीज़ में, तो ये तो बहुत गेन आ जाएगा, ये तो बहुत गेन आ जाएगा। तो उन्होंने बोले एक काम करेंगे, हम क्या करेंगे कि आपको आज तक का टैक्स नहीं लगना चाहिए ना, तो हम आपके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को क्या बना देंगे, हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को F M V as on thirty one one eighteen बना देंगे। हम आपके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को F M V as on thirty one one eighteen बना देंगे। बेटा समझाऊंगा बाद में अच्छे से, पर अभी एक बार और आपको वो बता रहा हूँ, बस बैकग्राउंड बता रहा हूँ मैं, ठीक है।
तो हमने बोले कि आपके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को हम F M V as on thirty one one eighteen बना देंगे। तो मतलब उस दिन मान लो कितनी एफ एम वी होगी, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ पचास, ये एफ एम वी होगी। मतलब आपको बेसिकली कुछ भी टैक्स नहीं लगेगा। और थोड़ा बहुत डिफरेंस बचा भी ना, तो हमने क्या किया, हमने वन लाख तक के आपका कैपिटल गेन पे हम कोई टैक्स नहीं लेंगे, क्योंकि आप थर्टी वन वन एटीन को बेच तो नहीं दोगे एकदम, फरवरी में तो बेच नहीं दोगे, आप अप्रैल मई जून जुलाई कभी बेचोगे, तो तब तक क्या करेंगे हम, तब तक थोड़ा थोड़ा बढ़ सकता है वैल्यू आपके शेयर का, तो हम क्या करेंगे, आपको वन लाख तक टैक्स नहीं लेंगे। अब आप बताओ मुझे, अब टैक्स कैसे आएगा मुझे, मेरे पास सौ शेयर थे मान लो, तो छब्बीस सौ के सौ शेयर मैं बेचता हूँ तो कितने में बिकेंगे बताओ, टू लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब इन लोग कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में वो कितना लगा के दे रहे हैं बढ़िया, थर्टी वन वन एटीन का एफ एम वी, वो कितना हो गया बताओ, मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड लिया हूँ ना यहाँ पे, तो twenty five hundred into hundred two point five lakh rupees, ठीक है। अब मेरा कैपिटल गेन कितना बना, मेरा बना टेन थाउजेंड। आप बोलोगे सर इस पे इंडेक्सेशन नहीं लगेगा क्या? नहीं, क्योंकि उन्होंने एफ एम वी ऑलरेडी प्रोवाइड किया अपने को कॉस्ट में, तो यहाँ पे इंडेक्सेशन नहीं लगेगा। आप थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना, समझना बस बात को, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म कितना है, टेन थाउजेंड। अब ये टेन थाउजेंड आया पर ये टैक्स नहीं होगा क्योंकि अप टू वन लाख तो एग्जेम्प्ट है, नो टैक्स है, समझ रहे हो। जैसे एग्जाम्पल वन लाख तक एग्जेम्प्ट मतलब मान लेते हैं आपका long term capital gain one one two A में आया कितना, सेवन लाख रुपीस का, तो टैक्स कितने पे लगेगा बताओ, टैक्स लगेगा सेवन लाख माइनस वन लाख, कितना बचा सिक्स लाख रुपीस। इस पे कितना लगेगा बताओ, इस पे टेन परसेंट रेट है अपना, राइट, तो सिक्स लाख पे अपने को टेन परसेंट लग जाएगा, that is sixty thousand plus four percent cess, ठीक है, ओके। वैसे ही आपका अगर मान लो long term capital gain one one two A वाला कितना है, वो आपका मान लो एटी थाउजेंड है, तो क्या हो जाएगा, ये तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, no tax, right. Yes very good, Ashwath बोल रहे हैं सर इसका मतलब ये है सर जो शेयर अपन ने थर्टी वन वन एटीन के पहले लिए हैं, इसके पहले जो शेयर्स लिए हैं सिर्फ ये उस पे एप्लीकेबल है क्या सर? यस बेटा, सिर्फ उस पे एप्लीकेबल है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये पूरा कंसेप्ट था, उसके पीछे बैकग्राउंड था। अब आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि अपन ये अच्छे से अपन फिर से पढ़ेंगे कहाँ पे, अपन कैपिटल गेन चैप्टर में फिर से एकदम बढ़िया से पढ़ने वाले हैं इसको। तो अभी अपन यहाँ पे इसको यहीं पे इतना ही पढ़ना था हमको बस। तो हम समझ गए कि वन वन टू ए में कितना टैक्स है sir, ten percent in excess of one lakh rupees, ठीक है। चलो sir, triple one A, triple one A में कितना है सर? शेयर मार्केट वाली इनकम पे शेयर मार्केट वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में है टैक्स अपना फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। शेयर मार्केट वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है फिफ्टीन परसेंट, ओके। इतना ही बात बताना है बस, ट्वेंटी, टेन और फिफ्टीन, राइट सर। अब जो वन वन फाइव बीबी है, ये क्या है sir? One one five BB tax on winnings, lotteries, card games, horse race, मतलब ये है हराम की कमाई, मतलब ऐसे we should not use that word, but फालतू की कमाई, मतलब कोई मेहनत नहीं जिसमें, शॉर्टकट वाली अर्निंग, मतलब गेम वेम खेल के, जुआ सट्टा, जुआ खेल रहे हैं, वो जो हॉर्स रेस में पैसा लगा रहे हैं, रेस वाला जो होता है, ठीक है, लॉटरियां लग रही है, इस पे गवर्नमेंट बोलती है तुमने कुछ मेहनत नहीं किया है, इस पे डायरेक्टली थर्टी परसेंट टैक्स भर दो, इस पे डायरेक्टली थर्टी परसेंट टैक्स भर दो, बात खत्म है ना, ओके। अब एक वन वन फाइव बीबीई है ये, ठीक है, हाँ बेसिकली कैजुअल अर्निंग्स होती है ये, राइट। अब सेक्शन वन वन फाइव बीबी ये है अनएक्सप्लेन्ड मनी, मतलब unexplained money, investment, expenditure etcetera. Section sixty eight से सिक्सटी नाइन डी तक आता है बेटा ये, ठीक है। आपकी ऐसी कोई इनकम मिली जो आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो कि कहाँ से कमाए हो आपने, आप बता नहीं सकते कहाँ से कमाए हो आपने, ठीक है, मतलब ब्लैक मनी है बेसिकली, मतलब ब्लैक मनी है, राइट। तो सर ये जो अनएक्सप्लेन्ड मनी है आपका, जो आपने मतलब अगर आपके यहाँ सर्च हुई, कुछ भी हुई, तो वहां उनको एओ को मिला कि भैया ये तो तुमने इनकम कहाँ से कमाया बताओ हमको, ये इनकम तुम्हारे रिटर्न में दिख ही नहीं रही है, ये इनकम तुम्हारे रिटर्न में दिख नहीं रही है, तुमने ये पैसा कमाए कहाँ से? हम हो गए चुप, हम बोल नहीं पा रहे हैं कहाँ से कमाए सर, वो पता नहीं एक्चुअली कहाँ से कमाए सर, बताओ कहाँ से कमाए सर, एक्चुअली ना वो हमको नहीं पता सर, मतलब हम बता नहीं सकते सर।
तो बेसिकली क्या हो गई, ये हो गई अनएक्सप्लेन्ड मनी, तुम बता ही नहीं पाए तुमने कहां से कमाए हो। तो इस पे टैक्स कितना लगता है, sixty percent tax, sixty percent plus surcharge कितना लगता है, twenty five percent surcharge, plus cess भी लगता है फोर परसेंट। तो इफेक्टिव रेट होता है इसमें सेवेंटी एट परसेंट। तुम सोचो, मतलब गवर्नमेंट ने बोली चलो ठीक है, तुमको समझ में नहीं आ रहा ना, तुमको नहीं समझ में आ रहा ना, चलो कोई बात नहीं, हम रख लेते हैं पूरी पैसे, तुमको थोड़ा सा चिल्लर दे देंगे, बस तुमको थोड़ा सा चिल्लर दे देंगे, चिल्लर ऐसे ही कितना तुमको मिलेगा, बस ट्वेंटी टू परसेंट बचा हुआ हाथ में, सेवेंटी एट परसेंट तो गवर्नमेंट ही रख लेगी भैया। ये सिर्फ टैक्स है, पेनाल्टीज अलग, समझ रहे हो? हाँ, मनी लॉन्ड्रिंग बोल सकते हैं विशाल, कोई भी, कोई भी इनकम जो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो आप, कोई भी ऐसी इनकम जो आपके पास मिलती है आप एक्सप्लेन नहीं कर पाते हो, ठीक है। अब तुमको इसकी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाता हूँ। क्या हुआ था ना, मेरा मेरे से रिलेटेड स्टोरी है। तो हुआ क्या था कि हमारी एग्जाम थी, ठीक है, डीटी की, और डीटी मेरा एकदम फेवरेट सब्जेक्ट था, मैंने बहुत पढ़ा है डीटी, बहुत पढ़ा है, मतलब बहुत एविडेंट है वो क्यों फेवरेट था। तो हमेशा से मेरा बहुत एकदम फेवरेट सब्जेक्ट था डीटी, और मैंने एग्जाम टाइम में बहुत पढ़ा था। मैं एग्जाम के दिन सुबह फाइव ए एम तक पढ़ रहा था, ठीक है। और मैं साथ में जो मेरे पढ़ता था ना, मेरा दोस्त था आशुतोष, ठीक है। तो अब आशुतोष और मैं पढ़ाई कर रहे थे। अब जब हम सोने वाले थे फाइव ए एम, सुबह पाँच बजे, तो आशु ने मेरे से पूछा, यार आशु, यश भाई वो ना कहीं पे सेवेंटी एट परसेंट टैक्स लगता है, वो कहाँ लगता है बता तो। याद नहीं आ रहा था उसको। मुझे पूछा, मुझे भी याद नहीं आ रहा है, मैं भी सोच रहा हूँ। फिर ना हम लोग सो गए। उसके बाद थोड़ी देर बाद मैं जब सो रहा था ना, तो मेरे दिमाग में सपने में पढ़ाई कर रहा था, मतलब नींद में पढ़ाई कर रहा था मैं, सपने में नहीं, नींद में पढ़ाई कर रहा था। अब तुम जब बहुत पढ़ोगे ना एग्जाम के टाइम पे, या फिर तुमने ग्रुप वन के पढ़ा होगा बहुत, तो कभी कभी ऐसा होता है जब हम नैप भी लेते सोते होते सोते रहते हैं ना, तो हमको ऐसा लगता है हम पढ़ रहे हैं और दिमाग में चीज़ें चीज़ें चलती रहती है, राइट। तो मेरे साथ यही हुआ, मेरे को ना दिमाग में ऐसा आ रहा था कि क्या कहाँ होता है, कहाँ होता है। तो मुझे दिमाग मतलब सोते सोते ही मुझे याद आया कि अनएक्सप्लेन्ड मनी होता है। मैं नींद में था, बहुत नींद में था, कि अनएक्सप्लेन्ड मनी होता है और उस पर सिक्सटी परसेंट लगता है टैक्स, ट्वेंटी फाइव परसेंट लगता है सरचार्ज और चार परसेंट सेस लगता है। ये one one B one one five B B E होता है। ऐसा हमको नींद में ही याद आया। मैंने उठा और मैंने तभी नींद में सोच भी लिया कि उठ के आशु को बताऊंगा, ठीक है। और सेवन थर्टी हम लोग उठे थे, सेवन थर्टी ए एम, मतलब डेढ़ दो घंटे में उठ गए थे हम। और मैंने आशु को सुबह उठ के बताया कि भाई ये सेक्शन ये वाला है और इस पर सेवेंटी एट परसेंट टैक्स ऐसे, ऐसे लगता है, करेक्ट। तुम बिलीव नहीं करोगे, तुम बिलीव नहीं कर पाओगे कि उस एग्जाम में वो एमसीक्यू पूछा हुआ था कि सेवेंटी एट परसेंट टैक्स कायम में लगता है सेक्शन के साथ।
और ये बिल्कुल मैं फेक नहीं कर रहा हूँ, मैं मतलब I can swear also कि ये एग्जैक्टली ऐसा हुआ है हमारे साथ। सोचो बस एक बार। और जैसे ही उसने एमसीक्यू में वो परसेंट देखा और आंसर दिया, वो मेरे बाजू में बैठा था, पेपर में भी बाजू में बैठा था, यहाँ पे मैं यहाँ बैठा हूँ, वो इधर बैठा है कहीं पे। जैसे एमसीक्यू देखा उसने मेरी तरफ देखा, 78% ऐसा बोला, उसने 78% बोला मुझे, और जो हंसे जो हंसे क्या होता हूँ मैं, मतलब हम लोग को बिलीव नहीं होता ये कैसे हो सकता है भाई, राइट। बेटा मेरा एग्जाम्पशन आया था डीटी में, है ना, तो भाई ये तो अलग ही कोई सीन हो गया हमारे साथ। सर केबीसी की जो अर्निंग्स है, केबीसी की जो विनिंग्स है, वो टैलेंट की कमाई है, तो वो क्या इसमें आएगी वन वन फाइव बीबी में? यस बेटा इसमें ही आएगी। वो पैसा जीता है आपने, टैलेंट कुछ भी हो, पैसा जीता है ना आपने, स्किल की कमाई नहीं है वो आपकी, एक गेम शो है वो, it is a game show. वो आपको आंसर करने के पैसे दे रहा है, आप में नॉलेज है वो अच्छी बात है, पर आपने खुद नॉलेज को यूज़ करके कमाई नहीं है, वो वो गेम शो है, ठीक है। तो वो इसमें ही आया, थर्टी परसेंट में ही आएगा। जब वो चेक दे देते हैं ना उनको, चेक वन सी आर का, तो चेक वापस लेते होंगे पहले और फिर उनका टीडीएस काट के देते होंगे उनको, ठीक है। आपको एक और चीज़ बताता हूँ, तब कभी तुमको लॉटरी में कार वार फंसेगी ना, लॉटरी में कार आई तुमको, तुम देखो तुमने सुने होंगे ये बात कि जैसे लॉटरी में कार आती है तो मान लो फाइव लाख की कार है, तुमको फ्री में आई, ठीक है, तुमको फ्री में आई, तो अब तुमको कार देने से पहले जो कार का जो तुमको गिफ्ट दे रहा है ना, he has to make sure कि आप फाइव लाख की कार पे जो टीडीएस लगता है थर्टी परसेंट का, वो काटना पड़ता है उसको, थर्टी परसेंट टीडीएस काटना पड़ता है। तो आपसे पहले वो वन पॉइंट फाइव लाख जमा करवाएगा कि भैया डेढ़ लाख भरो पहले, उसके बाद मैं तुमको कार दूंगा, फ्री में कार नहीं मिलेगी। वो टीडीएस पहले तुमसे वो जमा करवाएगा। कोई भी तुमको गिफ्ट मिलेगा दस लाख का मान लो, तो तुमसे तीस परसेंट थर्टी परसेंट पहले वो जमा करवाएगा, फिर तुमको गिफ्ट देगा। ऐसा होता है। He is not allowed, जो देने वाला है ना, he is not allowed to give unless and until जो टैक्स है उस पर वो डिपॉजिट कर दिया गवर्नमेंट के पास, समझे? ओके चलो अब नेक्स्ट पढ़ते हैं बेटा, आ जाओ आगे आ जाओ।
Section 115 BBF ये क्या है? Royalty income from patent developed and registered in India. जो पेटेंट रजिस्टर्ड और डेवलप होता है इंडिया पे, उस पर टेन परसेंट लगता है रॉयल्टी इनकम पे, ठीक है, पेटेंट पे। अब sir patent developed in India मतलब सर जिसका सेवेंटी फाइव परसेंट खर्चा इंडिया में इनकर हुआ है। अगर आपका पेटेंट का सेवेंटी फाइव परसेंट खर्चा, अगर आपके पेटेंट का सेवेंटी फाइव परसेंट खर्चा इंडिया में हुआ है, तभी उसको पेटेंट को डेवलप्ड इन इंडिया बोलते हैं। और सर इस पर कोई भी एक्सपेंस अलाउड नहीं होता, ये टेन परसेंट पूरा ग्रॉस बेसिस पे टैक्सेबल होता है। वैसे यहाँ पे जो स्पेशल इनकम है, जो ये है वन वन फाइव बीबी, इस पर कोई भी आपको एक्सपेंस नहीं मिलता है, एक्सपेंस का डिडक्शन नहीं मिलता है इस पर, ठीक है। Okay sir, one one five BBG income from transfer of carbon credits, इस पर भी टेन परसेंट है। अभी क्या आपने सुना होगा ना कार्बन क्रेडिट्स के बारे में कि कंपनीज को एक कार्बन क्रेडिट मिलते हैं, अगर वो अपना, उनके पास एक कार्बन क्रेडिट होता है कि भैया तुम इतना ही कार्बन एमिट कर सकते हो एनवायरनमेंट में, ठीक है, उनको एक लिमिट रहती है। अब किसी कंपनी ने वो अगर कम किया है, मान लो उनको हंड्रेड यूनिट्स अलाउड थे, ठीक है, उन्होंने फिफ्टी यूनिट्स ही किया है, मतलब उनके पास जो फिफ्टी यूनिट्स है ना बचे हुए हैं, वो और फिफ्टी यूनिट्स कर सकते थे कार्बन का एमिशन, ठीक है, उतने बचे हुए हैं। अब क्या हुआ कि मान लो दूसरी ये ए ए कंपनी है, ये बी कंपनी है, इनके पास हंड्रेड यूनिट्स थे, इनने पूरे हंड्रेड यूज़ कर लिए, अब इनको और कार्बन एमिट करना है तो इनको ना किसी और से खरीदना पड़ेगा कार्बन के यूनिट्स। तो ये फिफ्टी लाख फिफ्टी यूनिट्स जो है ना, इसको हम बोलते हैं कार्बन क्रेडिट्स। तो ये ए कंपनी क्या कर सकती है, ये जो फिफ्टी यूनिट्स है ना कार्बन क्रेडिट्स के, ये बी को बेच सकती है, ये बी को बेच सकती है और बी को बेचेगी तो वो जो इनकम होगी ना वो टैक्सेबल होती है टेन परसेंट पे, वो इनकम टैक्सेबल होती है टेन परसेंट पे, और इस पर भी कोई खर्चा अलाउड नहीं होता, ठीक है। अब बेटा दो लाख का कोई स्लैब नहीं होता बेटा, ठीक है। अब रिबेट देखते हैं, rebate under section eighty seven A, when total income does not exceed rupees five lakh then twelve thousand five hundred और टैक्स which ever is lower का हमको रिबेट मिलता है। मतलब जो भी लोग हैं, छोटे लोग हैं, जिनकी इनकम फाइव लाख से कम है, जो भी आम आदमी हमारे जैसे जिनकी इनकम फाइव लाख से कम है, ठीक है, उनको रिबेट मिलता है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड का और five percent whichever is lower. मतलब सर जैसे मान लो आपकी इनकम कितनी है, एग्जाम्पल लेते हैं अपन, आ जाओ एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी इनकम फोर लाख रुपीज़ है, इस पर टैक्स कितना आएगा बेटा? देखो टू पॉइंट फाइव लाख तो कट गया बेसिक एग्जेम्पशन, ठीक है, बचा वन पॉइंट फाइव लाख, है ना, इस पे फाइव परसेंट टैक्स कितना आएगा बताओ, सेवेंटी फाइव हंड्रेड, राइट, ठीक है। अब रिबेट कितना मिलता है अपने को, रिबेट मिलता है जो इनकम टैक्स हो रही है उसका फाइव परसेंट और twelve thousand five hundred whichever is lower. तो फाइव परसेंट कितना हो गया, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो मतलब पूरा रिबेट मिल जाएगा। सर बेसिकली बेसिकली अगर आपकी इनकम फाइव लाख है तो क्या होगा, तो आपको टू पॉइंट फाइव लाख हटा दो तो बचा कितना, टू पॉइंट फाइव लाख, इतना ही टैक्स होता है, करेक्ट। तो इस पे फाइव परसेंट लगाओ तो कितना होता है वो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो आपका ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड मतलब टैक्स होने वाला है, ये इतना रिबेट मिलने वाला है, ये टैक्स भी इतना होने वाला है अपने को, टैक्स भी इतना है, और रिबेट कितना मिलता है अपनी अगर अप टू फाइव लाख इनकम है तो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फाइव परसेंट इसका ये आएगा, मतलब ये पूरा रिबेट मिल जाएगा। सर मतलब इसका मतलब तो ये है कि अगर आपकी इनकम फाइव लाख तक के है तो आपकी कोई भी इनकम टैक्स ही नहीं होने वाली, ऐसा है क्या सर? यस ऐसा ही है। अगर आपकी इनकम फाइव लाख तक के है ना तो आपकी कोई इनकम टैक्स ही नहीं होने वाली, आपका टैक्स जीरो आएगा। इसलिए अपन क्या करते हैं, इसलिए जब भी अपनी इनकम टू पॉइंट फाइव लाख के आसपास है या फिर अपनी फाइव लाख के आसपास है, five lakh ten thousand, five lakh twenty thousand, तो अपन ट्राई करते हैं उसको फाइव लाख के नीचे ला लें। जैसी इनकम फाइव लाख के नीचे आई वैसी अपनी एग्जेम्प्ट इनकम हो गई, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता, राइट। बेसिक, वेरी बेसिक, आपने ऑफिस में भी किया होगा ये काम। ओके चलेगा बेटा, एक मिनट बेटा, आपको कोई इशू इशू आ रहा है क्या लाइव में? लाइव चल रहा है सबका बेटा प्रॉपरली? कोई इशू नहीं आ रहा ना? ठीक है चलो, प्रॉपर है ना? ओके ओके। कार्बन क्रेडिट का रिपीट कर दीजिए। ओके अर्पिता कर देता हूँ रिपीट। सर ऐसे में स्लैब तो फाइव लाख से शुरू होना चाहिए, कौन बोल रहा है ये, कौन बोल रहा है? एक मिनट मुझे डाउट पढ़ने दो। कोई तो बोल रहा है कि सर फाइव लाख से स्लैब शुरू होना चाहिए। बेटा ऐसा थोड़ी कि फाइव लाख तक के पूरा एग्जेम्प्ट हो गया। अगर आपकी इनकम फाइव लाख टेन थाउजेंड है, अब टैक्स कितना आएगा? अब टैक्स आएगा ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड शुरू के टू पॉइंट फाइव लाख पे, और टेन थाउजेंड पे कितना? ट्वेंटी परसेंट, that is कितना हो गया इस पर ट्वेंटी परसेंट? टू थाउजेंड। अब आएगा फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। सर इस पर रिबेट मिलेगा क्या? नहीं, रिबेट कब मिलता है? रिबेट कब मिलता है? रिबेट अगर आपकी इनकम फाइव लाख के ऊपर नहीं जा रही तभी रिबेट मिलता है बस। अगर आपकी इनकम फाइव लाख से ऊपर नहीं जा रही है तभी रिबेट मिलता है, नहीं तो रिबेट नहीं मिलता, राइट? ओके है ना बेटा, ठीक है। अब ये दो बार आपको, और हर टैक्स में आपको सेस लगाना है फोर परसेंट का, फोर परसेंट का सेस लगाना है, ठीक है। अब ये दो बातें हैं, एक तो डिडक्शन की बात है चैप्टर सिक्स डिडक्शन, और एक one one two, one one two A, triple one A, इनके अगेंस्ट आपको बेसिक एग्जम्पशन का जो एग्जॉशन है उसका बेनिफिट मिलता है और बाकी अगेंस्ट नहीं मिलता। ये अपन थोड़े दिन बात करेंगे, कब करेंगे अपन इसका पूरा क्लियर I F O S में करेंगे। I F O S में जब आपको पढ़ाऊंगा मैं तो उसमें क्वेश्चंस भी कराऊंगा कुछ कुछ, उसमें जो ये बेसिक एग्जम्पशन को कैसे अपन एग्जॉस्ट करते हैं, ठीक है, उस पर जो एडवांस क्वेश्चंस आते हैं ना उस बारे में बात करेंगे अपन I F O S में, ठीक है। तब तक इसे बात नहीं करेंगे क्योंकि आपको अभी याद नहीं रहेगा, कंफ्यूज भी हो जाओगे। तब तक आप अपन और जेलअप हो जाओगे थोड़ा सा ना कंसेप्ट के साथ, तो आपको ईजी रहेगा एकदम कैच करने में, ठीक है। तो बेटा यहाँ तक समझ गया सबको। कार्बन क्रेडिट्स के बारे में एक बार फिर से सुन लो कि क्या होता है कि हर इंडस्ट्री को ना एक पर्टिकुलर यूनिट्स ऑफ कार्बन वो एमिट कर सकते हैं। मतलब जो गैस एमिट होती है ना, गैस वो इतनी ही, मतलब ऐसे उनको लिमिट रहती है कि तुम हंड्रेड यूनिट्स ही एमिट कर सकते हो। कुछ कंपनीज कम करती है, कुछ कंपनी ज़्यादा करती है। जो कंपनी ज़्यादा करती है ना उसके पास लिमिट खत्म हो जाती है उसकी, तो वो क्या करे, उसको और करना है काम। तो, तो जिस कंपनी ने कम किया हुआ है ना वो अपने कार्बन क्रेडिट्स बेच सकता है दूसरी कंपनी को, वो अपने कार्बन क्रेडिट्स बेच सकता है दूसरी कंपनी को, ठीक है। जो बेचता है उसकी इनकम, वो जो इनकम आती है वो कार्बन क्रेडिट्स बेचने से, वो टेन परसेंट से टैक्सेबल होती है, ठीक है। ओके, चलो यहां तक बेटा सबको क्लियर है? यहां तक सबको क्लियर है क्या बताओ मुझे, क्लियर है क्या सबको, बता दो एक बार बेटा। यस, ओके, चलो वेरी गुड। अभी बेटा इसके बाद ना section one one five B double A, B A B, B A C और बी ए डी, ये सब क्या है सर? ये ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजाइम है। ये ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजाइम है जो हम पीजीबीपी पढ़ने के बाद पढ़ेंगे। अभी इसको पढ़ के कोई मतलब नहीं है, आप भूल जाओगे, ठीक है। जैसे अपन पीजीबीपी पढ़ लेंगे उसके बाद <clears throat> उसके बाद इस पे, इस पे फिर से आएंगे और फिर अपन ये पढ़ेंगे, राइट।
आपको इसका बैकग्राउंड दे देता हूँ पहले, आगे बढ़ने से पहले, ठीक है। आपने वन वन फाइव बी के बारे में तो सुना होगा, जो न्यू टैक्स रिजाइम आई है टैक्स पेयर्स के लिए, इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स के लिए। नॉर्मल स्लैब अपना कितना है, five percent, twenty percent, thirty percent. अब क्या स्लैब आ गए हैं कि टू पॉइंट फाइव लाख से फाइव लाख फाइव परसेंट, फिर टेन परसेंट, फिर फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, ऐसे स्लैब्स बढ़ गए हैं। टू पॉइंट फाइव लाख का एक स्लैब है जिसमें, ठीक है। अब लोगों के पास ऑप्शन है, अब ऑप्शन है लोगों के पास कि वो या तो जो नॉर्मल स्लैब रेट्स है वो भी ले सकते हैं या फिर one one five B A C ले सकते हैं, राइट। ये आपको थोड़ा सा आइडिया होगा इसका, आपने कहीं ना कहीं देखा होगा ऑफिस में या फिर कहीं ना कहीं न्यूज़ में सुना होगा ये चीज़, ठीक है। इसके अलावा one one five B double A, B A B और बी ए डी, ये क्या है ना बेटा, one one five B double A और बी ए बी है कंपनीज के लिए ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजाइम। मतलब क्या है ना कि कंपनीज को टैक्स रेट कितना लगता है बताओ, ट्वेंटी फाइव और थर्टी परसेंट, है ना। बट ये कुछ स्कीम्स है, दो सेक्शन है ये, one one five B double A और बी ए बी, इसमें ना कंपनीज को कम रेट लगता है टैक्स का। पर वही है, अगर ऐसा कम रेट लगेगा तो उनको कुछ कंडीशंस फॉलो करनी पड़ती है, ठीक है। इसके बारे में अपन एकदम विस्तार में डिटेल में अलग से पढ़ेंगे पीजीबीपी चैप्टर के बाद। ओके, चलो वेरी गुड। अब हम आगे बढ़ते हैं, सरचार्ज की तरफ ही बढ़ेंगे और फिर अपन ना आखिरी में आज मार्जिनल रिलीफ भी करेंगे। तो पहले अपन सरचार्ज के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन सॉल्व करोगे मेरे साथ एक बार बताओ, क्वेश्चन सॉल्व करोगे क्या बताओ एक बार, करें क्वेश्चन सॉल्व? यस। चलो बेटा, जब भी आप क्लास में बैठते हो ना, थोड़ा सा जब मैं पूछता हूँ तो प्लीज़ थोड़ा अटेंटिव रहो। I know chat box में थोड़ा इशू है आपको टाइप करने में, जो पीसी में बैठा वही टाइप कर रहा है बस, लैपटॉप मोबाइल वाले कम टाइप कर रहे हैं, पर I understand that, पर फिर भी थोड़ा सा ट्राई करो, जब पूछता हूँ ना तब निकाल के एक बार टाइप कर दिया करो, है ना। ओके चलो अब हम क्वेश्चंस करेंगे। अब आपको एक बात तो बहुत बेसिक समझती है ना, क्या सर, कि सरचार्ज जो लगता है आपका, सरचार्ज वो टैक्स पे लगता है, है ना, इनकम पे नहीं लगता। वो टैक्स पे लगता है, इनकम पे नहीं लगता।
उसको टैक्स पे लगाना है अपने को एक्स्ट्रा, है ना, टैक्स पे टैक्स है ये, है ना। और इनकम हम सिर्फ क्राइटेरिया देखते हैं कितना परसेंट लगाना है उसके लिए, करेक्ट। चलो तो अपन ना एक बार क्वेश्चंस देख लेते हैं कुछ, आ जाओ, मतलब क्वेश्चन सॉल्व करोगे आप मेरे लिए। एग्जाम्पल वन देख रहे हैं अपन। टोटल इनकम है टू करोड़ एटी लाख रुपीस, है ना। Triple one A, one one two A, one one two और डिविडेंड, ठीक है। ये कितना है? अच्छा चलो इसमें अभी मैं तुमको बताता हूँ। अच्छा पहले सॉल्व करने से पहले याद कर लेते हैं अपन। Sir triple one A rate कितना है बोलो जल्दी, कितना रेट है याद करो, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करो। Fifteen percent, very good. Sir one one two A कितना है बोलो? Yes sir, very good, ten percent greater than one lakh rupees, ठीक है। सर वन वन टू कितना है याद करो, कितना है? ट्वेंटी परसेंट, वेरी गुड, है ना। और सर डिविडेंड जो है ये कितने रेट पर टैक्सेबल होता है? डिविडेंड, डिविडेंड होता है बताओ, डिविडेंड ना नॉर्मल टैक्स रेट्स पे होता है, मतलब स्लैब रेट्स पे। डिविडेंड होता है नॉर्मल टैक्स रेट्स पे, जो अपन स्लैब रेट करते हैं ना उसी पे करते हैं, ठीक है। तो अपन एग्जाम्पल वन ले रहे हैं पहले। टोटल इनकम आपकी है टू करोड़ एटी लाख रुपीस, इसमें है short term capital gain triple one A वाला आपका है ये फिफ्टी लाख रुपीस, ठीक है। और एल टी सी जी आपका वन वन टू ए वाला है आपका ट्वेंटी लाख रुपीस, और बची हुई अदर इनकम आपकी कितनी है? Two crore ten lakh rupees, ठीक है। अब इस पे ना आपको निकालना है कंप्यूट टैक्स एंड सरचार्ज। निकालिए पहले टैक्स निकालिए फिर सरचार्ज निकालिए। चलो आपको टाइम दे रहा हूं मैं निकालने का, ठीक है। आपके पास टाइम है कितना? जो बच्चे कर रहे हैं, जो भी सॉल्व कर रहे हैं उनके पास टाइम है अभी सात बज के चार मिनट, मतलब सॉरी अभी से लेके अगले डेढ़ मिनट आपके पास, one point five to two minutes आपके पास, उसमें करो सॉल्व, ठीक है। जल्दी करो, चलो शुरू हो जाओ। मैं भी करके रखता हूँ साथ में, मैं भी कर रहा हूँ तुम भी करो, मैं कहीं और लिखता हूँ करके।
करो जल्दी करो बेटा। टैक्स आया, एक बढ़ाया आंसर nine zero seven zero four nine zero, seven zero two five zero two five double zero, seven zero six two five double zero, किसी का है seven zero five two five double zero, किसी का है seven zero six two five zero double zero, और सरचार्ज इतना आया। ठीक है, निकालो। ठीक है, अब मैं भी साथ में सॉल्व करता हूँ आपके। ठीक है, आप लोग करो सॉल्व, करते रहो, रुको मत, मैं भी चालू कर देता हूँ सॉल्व करना। ठीक है, टाइम अपने को वेस्ट नहीं करना है क्योंकि। तो सबसे पहले बेटा आपकी जो इनकम है, तो ट्रिपल वन वाली इनकम जो है उस पर कैलकुलेशन ऑफ टैक्स करते हैं पहले अपन। कितनी की इनकम है? फिफ्टी लाख की। इस पे फिफ्टीन परसेंट टैक्स लगा दो सीधे सीधे, कितना हुआ वो? Fifty lakh into fifteen percent, that is seven point five lakh rupees, है ना। सर वन वन टू ए वाली इनकम जो है ये ट्वेंटी लाख की इनकम है, तो इस पे कैसे लगाएंगे अपन, इस पे 19 लाख पे अपन 20 लाख माइनस 1 लाख करेंगे, बचा 19 लाख। इस पे 10% लगाएंगे, या किसी बच्चों ने 1 लाख माइनस करना भूल गए होंगे, ऐसा हो सकता है, तो 1,90,000, ठीक है। अब जो बची अदर इनकम है 2 करोड़ 10 लाख रुपीस, ठीक है। तो <coughs> 2 करोड़ 10 लाख में से क्या करोगे आप, 10 लाख माइनस कर दोगे सीधे सीधे, और 2 करोड़ पे 30% लगा दोगे, 60 लाख प्लस 1,12,500, है ना। 60 लाख पे 30%, सॉरी, टू लाख, टू करोड़ पे sixty, thirty percent, sixty lakhs plus 10 lakh पे शुरू किया 1,12,500, वो होता है आपका 61, लिख देता हूँ यहाँ पे 2 C R into 30% plus 112,500, that is 61,12,500। Okay, तो आपको टोटल टैक्स कितना है बेटा, 70 52 500। ये बहुत सारे बच्चों का आंसर आया है 70 52 500, वेरी गुड, राइट। अब यहाँ बेटा अपन सरचार्ज भी निकालेंगे। सरचार्ज जो ये दोनों इनकम पे लगने वाला है, ये ट्रिपल वन है वन वन टू ए पे, इस पे जो आपकी इनकम है, ये सॉरी टैक्स है जो, कितना हुआ उस पर टैक्स, 750 प्लस 1,90,000, that is 9,40,000, इतना टैक्स है इस पे, इस पे 15% सरचार्ज, करेक्ट। और जो बचा हुआ टैक्स है, other, other tax, other income tax बोलूंगा मैं, अदर इनकम टैक्स या फिर टैक्स ऑन अदर इनकम, ऐसा आप लिख सकते हो इसको। लिख देता हूँ भाई, तुम लोग बाद में रेफर करोगे ना इसको, ठीक है। इस पे कितना लगेगा, 61 12,500 पे कितना लगेगा बताओ सर। आपकी अदर इनकम जो है वो बची हुई इनकम 2 सी आर से ऊपर है क्या? यस, इस पे लगेगा आपको 25%। तो इसका सरचार्ज आएगा पहले वाले का 940 इंटू 15%, आपका आएगा ये 141000, करेक्ट। और जो बची हुई इनकम है उस पर आएगा, मतलब बचे हुए टैक्स पे 61 12 500 पे 25%, 15 28 125, तो टैक्स आपका आया बेटा, टोटल टैक्स जो आया आपका seventy fifty two five hundred plus surcharge जो आया आपका कितना आया, surcharge fifteen twenty eight one twenty five plus one forty one, sixteen sixty nine one twenty five. Very good. ये ऐड कर दो, टोटल कर लो इसका, टोटल हुआ eighty seven twenty one six twenty five. इस पे फोर परसेंट सेस लगाना पड़ेगा, फिर सेस लगाना मत भूलना। वो कितना हुआ देखो, three forty eight eight sixty five, ninety seventy four ninety. Very good. Total tax आपका आया नाइन्टी सेवेंटी फोर नाइन्टी। अब मुझे बताओ ये किस किस का आया, <clears throat> कितने लोग का आया ये? तुमने total eighty eighty seven twenty one six twenty five लिख दिए, किसी ने सेस लगाया या नहीं? सेस लगाना सब भूल गए थे कि नहीं? बताओ जल्दी से, सही बताओ, सही सही बताओ, आप सेस लगाना भूल गए थे ना? I know it, I know it, मैं जानता हूँ तुमको रे। पंचम बोल रहे sir if one one two A thirty one three eighteen के बाद है तो बेटा तू अभी उसका दिमाग मत लगा उस पर, वो जब अपन वहां पढ़ेंगे तब समझ लेना। अभी वन वन टू ए तेरा सिर्फ वन लाख छोड़ के बचे हुए इस पर टेन परसेंट लगने वाला है, ठीक है? वो तू सोच, वो छोड़ना है यार। अभी अभी जो अपन मेन अपना क्वेश्चन का मोटिव आस्किंग का वो नहीं है, अपन जब वन वन टू ए पढ़ेंगे ना वो अपन बाद में देखेंगे। अभी ये तुझे ये बना के ये समझ, नहीं सर नहीं भूले, ऑनेस्टली सर भूल गए थे, हाँ sir I said correct first, very good, forgot about cess honestly, नहीं भूले थे। <clears throat> सेस तुम भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा, ध्यान रखना, बार बार याद दिलाऊंगा तुमको। अच्छा एलटीसी में वन लाख माइनस करना भूल गए, ओके अच्छा, वन बेसिकली वन वन टू में तुमने गलत कर दिए, very good very good very good, कोई बात नहीं, बहुत सारे बच्चे भूल गए, कोई बात नहीं, ये अपन क्वेश्चन करी तो इसलिए रहे हैं, ठीक है। चलो एक और एग्जाम्पल और करें, है ना, सेकंड एग्जाम्पल।
Total income five crore ninety lakh rupees, ठीक है। Short term capital gain triple one A आपका twenty lakh rupees, L T C G one one two A eight lakh rupees और L T C G one one two ये हुआ आपका ट्वेल्व लाख रुपीज। तो बची अदर इनकम कितनी, ट्वेंटी एट, कितना हुआ ट्वेंटी एट और ट्वेल्व फोर्टी, मतलब five crore fifty lakh other income बची। अब करो कंप्यूट टैक्स प्लस सरचार्ज, करिए चलिए। सो मैंने इनकम पे सरचार्ज कैलकुलेट कर दिया। हाँ वो वही तो नहीं करना था बेटा, वही तो नहीं करना था। आयुषी बोली मेरा करेक्ट था, वेरी वेरी गुड बेटा, जिसका करेक्ट था। अब ये गलतियां मत करना इस, इस क्वेश्चन में, ठीक है। ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व करो जल्दी से, आपके पास और दो मिनट है, फटफट करो बेटा। रेट याद करने में टाइम लगेगा ना। फर्स्ट डे में आप CA/CMA Final निकल जाओगे क्या? ऐसी CA Final में क्लियर करना है तो अपने को बहुत बार मेहनत करनी पड़ेगी। हम कम से कम चार बार रिवाइज करेंगे अभी, ठीक है। एक बार क्लास में, क्लास के बाद फर्स्ट टाइम, फिर सेकंड टाइम, फिर थर्ड टाइम और फिर फोर्थ टाइम अगर आपके पास टाइम बचेगा तो। <clears throat> तीन बार तो रिवाइज मैं ही कराऊंगा, चिंता मत करो। अच्छा ये लेक्चर यूट्यूब पे जाने वाला है ना। मैं उस दिन क्या हुआ, अच्छा तुम क्वेश्चन सॉल्व करो फिर बताता हूँ बाद में। आप बोलोगे सर क्या क्वेश्चन सॉल्व करने दो ना, बात क्या कर रहे हो आप बीच में। कोई बात नहीं, करो करो सॉल्व करो, जल्दी सॉल्व करो। ओहो शेष भाई इतनी जल्दी, क्या बात है, वेरी गुड। मतलब पांच करोड़ की इनकम कमाएंगे तो दो करोड़ तो अपन टैक्स में भर देंगे, बताओ।
ज़्यादा पैसे कमाने से भी डर लगता है आजकल मेरे को तो। क्या बात है, बलविंदर के भी सेम आंसर आया, two thirty nine seventy one six one zero, very good. Rupali का भी टैक्स आया है, सरचार्ज निकलने का है। प्रजेश का अलग आ रहा है आंसर, तुषार का सही है, सही मतलब जो अभी मेजोरिटी आंसर आया है। वसु का सही, वसु का अलग, वसु का टैक्स सही है। अशित का सही आ गया, जूही का टैक्स सही है। चलो सॉल्व करते हैं आंसर, ठीक है, जल्दी जल्दी करेंगे। <clears throat> ट्रिपल वन ए पे टैक्स कितना लगेगा बेटा, यहीं पे करते हैं जल्दी जल्दी। ट्वेंटी पे fifteen percent that is three lakh rupees, ठीक है। वन वन टू पे लगेगा सेवन लाख पे टेन परसेंट मतलब सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़, है ना। वन वन टू में ट्वेल्व लाख पे twenty percent that is two lakh forty thousand. और बची इनकम जो बची फाइव करोड़ फिफ्टी लैक्स की, तो फाइव करोड़ फोर्टी लाख पे निकालो थर्टी परसेंट जल्दी से, थर्टी परसेंट या one sixty two something plus one one two five hundred कर दो, आपका ये आएगा one sixty three twelve five hundred. Total tax निकाल लो यहाँ पे नीचे, टू फोर्टी प्लस, अरे यार three lakh plus seventy thousand plus two forty plus one sixty three one two five double zero, one sixty nine twenty two five hundred. Mostly लोगों का सही आया ये, one sixty nine twenty two five double zero, correct, सही आया आंसर, है ना। अब निकालना है सरचार्ज अपने को, ठीक है, तो सरचार्ज भी यही निकालते हैं। ट्रिपल वन ए वन इस पे कितना लगेगा सर, इस पे लगेगा फिफ्टीन परसेंट, ठीक है, इस पे भी फिफ्टीन परसेंट, इस पे भी फिफ्टीन परसेंट, और इस पे लगेगा कितना सर? ये अदर इनकम है। अब अदर इनकम कितनी है बची हुई? फाइव सी आर से ऊपर है, तो थर्टी सेवन परसेंट। ठीक है, तो थ्री लाख पे फिफ्टीन परसेंट कितना आ गया? Forty five thousand. Seven thousand fifteen percent कितना आएगा? Ten thousand five hundred. Sir two forty पे फिफ्टीन परसेंट थर्टी सिक्स थाउजेंड, और one six three one two five hundred पे thirty seven percent sixty thirty five six twenty five. इसका आंसर बताओ कितना है टोटल? ये आ गया sixty one twenty seven one twenty five ना। टोटल कितना आया? टोटल हुआ आपका two thirty forty nine six twenty five. बेटा जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनको भी करना है साथ में, ऐसा नहीं उनको चुपचाप रहना है, देखते रहना, बैठे बैठे देख रहे हैं ऐसा, हाँ सर सही कर रहे हो सही कर रहे हो, खुद भी करना है, समझे क्या? मैं बहुत गुस्से वाला हूँ, बता दे रहा हूँ, ऐसा लगता नहीं है मैं गुस्से वाला, मैं ट्राई करता हूँ गुस्से वाला दिखूँ एकदम, पर दिख ही नहीं पाता हूँ, कुछ भी करूँ, इसलिए तुम गलत फायदा उठाते हो मेरा गुस्सा ना करने का। Two thirty nine seventy one six one zero, very good, ये आंसर आया। अब I hope ये सबका आंसर आ गया है। बेटा आपका मतलब मुझे ऐसा लग नहीं रहा किसी का गलत आया है यहाँ पे, ऑलमोस्ट सबका सही आया है। ठीक है, चलो क्या बात है, वेरी गुड, बहुत ही उम्दा, बहुत ही बढ़िया, अप्रतिम, बहुत ही जबरदस्त। ठीक है, खुद की ताली बजा लो जल्दी से एक बार। ठीक है, सब सही हुआ। अब आईसीआई देखो ये एमसीक्यू में पूछेगी तो कितनी चीजें टेस्ट कर ली उसने आपसे, कितनी चीजें टेस्ट कर ली आपको, टैक्स रेट्स टेस्ट कर ली एक तो पहली बात। ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या क्या टेस्ट हुआ बताओ। एक टैक्स रेट्स टेस्ट हुआ, ठीक है, एक सरचार्ज का रेट्स टेस्ट हुआ, रेट्स टेस्ट हुआ, ठीक है, और बस बाकी कुछ टेस्ट नहीं हुआ, बाकी बाद में करेंगे। और सही है ना सबका? Very good very good very good, क्या बात है, ओके है ना। आगे बढ़ते हैं अब, अब आगे बढ़ते हैं। अब एक लास्ट एग्जांपल कर रहे हैं इसमें अपन।
अच्छा सेस भूल गए अभी भी आप? ए सेस मत भूलो रे, सेस मत भूलो रे, ठीक है। चलो लास्ट एग्जांपल कर रहे हैं अभी अपन, लास्ट एग्जांपल, ओके। आप बताओगे मुझे आंसर, ठीक है। Two crore eighty lakh total income, ठीक है। Triple one A twenty lakh rupees, one one two A twelve lakh rupees और dividend eighteen lakh rupees. Other income, अब निकालो calculate total income and surcharge, निकालो जल्दी जल्दी निकालो।
सर डिविडेंड पे सरचार्ज कैसे निकालेंगे? वेरी गुड, बताओ, तुम बताओ क्या करेंगे अब। ठीक है, तुम एक बेसिक जगह पे आके अटक गए होंगे जितना मैं समझ पा रहा हूँ। ठीक है, चलो अपन करते हैं आगे, पहले सॉल्व करना चालू करते हैं, है ना। सर ट्रिपल वन पे टैक्स कितना आएगा सर? फिफ्टीन परसेंट कितना सर? थ्री लाख रुपीज़ का, वेरी गुड। ठीक है, वन वन टू ए पे ट्वेल्व की जगह इलेवन लाख पे ten percent, one lakh ten thousand का, है ना। अब डिविडेंड एटीन लाख का, अब सर एटीन लाख के डिविडेंड पे टैक्स कैसे निकालोगे? कैसे सर निकालेंगे? टू थर्टी और एटीन पे सेम निकालेंगे अपन, जो बचा टू थर्टी और एटीन है, मतलब टू फोर्टी एट पे अपन सेम टैक्स निकालेंगे। टू फोर्टी एट पे स्लैब रेट से टू फोर्टी एट में टेन लाख माइनस कर दो, बचा two crore two crore thirty eight lakh. ठीक है, टू करोड़ थर्टी एट लाख पे कितना निकालोगे आप? Thirty percent plus one one two five hundred, कितना हो गया? Seventy two fifty two five hundred. ठीक है, अब सर हमको सरचार्ज लगाना है। ठीक है, अब सरचार्ज में सर इशू क्या है सर कि जो ट्रिपल वन ए वाला है उस पर लगाएंगे अपन कितना सरचार्ज? फिफ्टीन परसेंट मैक्सिमम। तो थ्री लाख पे फिफ्टीन परसेंट कितना लगाएंगे अपन? Forty five thousand.
Correct sir. One one two A पे टैक्स है वन लाख टेन थाउजेंड का, इस पे भी fifteen percent, sixteen thousand five hundred, correct, ठीक है। अब सर डिविडेंड और अदर इनकम, अब अदर इनकम पे सरचार्ज लगवाना है अपने को कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब यहाँ पे आ जाओ सर, डिविडेंड की इनकम कितनी है, एटीन लाख की इनकम है, और अदर इनकम कितनी है, two, two, two crore thirty lakh rupees की, ठीक है। सर it's wrong, क्या रॉन्ग है बेटा, क्या गलत है? टू करोड़ थर्टी एट लाख पे टैक्स इतना नहीं आएगा, कितना आएगा बताओ फिर? टू करोड़ फोर्टी एट लाख, ठीक है, इस पे अपन टेन लाख माइनस किया, टू थर्टी एट पे thirty percent plus one one two five hundred, seventy two fifty two five hundred, सही तो आया है बेटा, सही तो आया है। अरे टू थर्टी पे क्यों निकाल रहे हो तुम अलग से, डिविडेंड पे साथ में निकालोगे ना, ये इस पे भी निकालोगे ना टोटल, डिविडेंड भी तो स्लैब रेट पे आता है, डिविडेंड भी तो स्लैब रेट पे टैक्स होता है ना, तो उसमें टैक्स साथ में निकालोगे ना, दोनों का टैक्स टोटल पे निकालना है बेटा, दोनों पे निकालना है। ये दोनों में लगाया हूँ मैंने यहाँ पे ऐसे अच्छे से, और बढ़िया बना देता हूँ उसको, हाँ, ऐसे, ठीक है, सही है, ठीक है। अब आ जाओ सर, टू करोड़ थर्टी लाख और एटीन लाख। अब हमको ना इस पे लगाना है टू करोड़ थर्टी लाख पे कितना सरचार्ज, ट्वेंटी फाइव परसेंट, इस पे लगाना है फिफ्टीन परसेंट। पर सर टैक्स हमारे पास इन दोनों का कंबाइंड टैक्स आया हुआ है, हमारे पास इन दोनों का कंबाइंड टैक्स है, अपने पास इनका अलग अलग टैक्स नहीं है।
Sir dividend and other income को अलग अलग करके कैलकुलेट किया तो डिफरेंट। बेटा अलग अलग क्यों करोगे उसको, मेरे को बताओ। जब दो चीज स्लैब रेट पे टैक्सेबल है तो दोनों को साथ में मिला के तो स्लैब रेट लगाओगे ना उस पर। इसको अलग स्लैब रेट और इसको अलग स्लैब रेट ऐसे लगाते हैं। डिविडेंड इनकम जो है आपकी, डिविडेंड इनकम जो है आपकी वो नॉर्मल इनकम का ही पार्ट है ना। जो डिविडेंड इनकम है ये आपकी नॉर्मल इनकम का ही पार्ट है। आप एक ही इंसान को दो बार बेसिक एग्जेम्पशन क्यों दोगे, समझ रहे हो? तो इसको इसमें अलग कैलकुलेट करोगे ही क्यों, इसको ऐड करोगे इसमें और साथ में ही कैलकुलेट करोगे ना। सर सरचार्ज कैलकुलेशन में इजी आता है इसलिए सेपरेट किया। अरे सेपरेट तुम तुम अपने मन थोड़ी कर दोगे, कैलकुलेशन तो ऐसी होगा साथ में इन दोनों का। तो क्या बोल रहे हैं सर, हमने ना सरचार्ज कैलकुलेशन के लिए सेपरेट कर दिया। अरे मेरे भाई, मेरी बहनों, बच्चों, इसको अलग अलग कैसे कर दोगे? ये सेम स्लैब रेट पर टैक्सेबल होता है, ये उसका अलग रेट थोड़ी है। डिविडेंड आपकी नॉर्मल इनकम में आ गया है अब, ठीक है। अरे तुम लोग तुम लोग को इस पे कुछ भी, इस पे तुम अलग अलग कुछ नहीं करना है तुमको भाई। अरे तो तुम्हारा आंसर अलग अलग तरीके से करेक्ट आ सकता है, पर तुमको करना क्या है, इन दोनों को ऐड करके ही निकालना है आंसर। टैक्स इस साथ में निकालेंगे। तुम अलग अलग मत बताओ कि सर अलग किया तो करेक्ट आ गया, वो तो तुम्हारा कैलकुलेशन में कुछ ना कुछ करेक्ट आ ही सकता है। बच्चों सुनो, इधर सुनो, ध्यान सुनो, इधर सुनो, इधर आओ बेटा। अगर दो इनकम साथ में दी हुई है आपको, मुझे बताओ, तुमको ऐसे पीजीबीपी की इनकम दी है टू लाख रुपीज़ की, ठीक है, आईएफओएस की इनकम दी है फाइव लाख रुपीज़ की, ठीक है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम दी है सेवन लाख रुपीज़ की, ठीक है, टोटल कितनी हुई तुम्हारी, ये फोर्टीन लाख रुपीज़ इनकम हुई। अब मुझे बताओ, ये फोर्टीन लाख की इनकम पे तुम बेसिक एग्जेम्पशन देके एक बार टैक्स निकालोगे कि इस पे अलग अलग निकालोगे सब पे? हैं, इस पे तुम अलग अलग टैक्स निकालोगे क्या? नहीं ना। तो फिर अभी ऐसा क्यों कर रहे हो? ये आया आपकी डिविडेंड इनकम कहाँ जाती है? ये आपके आईएफएस में जाती है डिविडेंड इनकम, तो फिर साथ में टैक्स निकलेगा ना बेटा, बहुत बेसिक सी बात है तो, ठीक है। तो अपन साथ में टैक्स निकालेंगे टू फोर्टी एट पे, करेक्ट।
बेटा ज्योति आपने जो भी किया है ना वो ठीक नहीं, मतलब वो सही नहीं है, इसको ऐसे ही करना पड़ेगा अपने को ना, ठीक है। आपने जो किया आपके हिसाब से ठीक है वो, बट इसको ऐसे करना पड़ेगा। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब सर हमको ये दिक्कत है कि 230 पे टैक्स कितना है और 18 लाख पे टैक्स कितना है, हमको इसका टैक्स पता करना अलग अलग। तो हम क्या करेंगे सरचार्ज लगाने के लिए, क्योंकि हमको इस पे टैक्स कितना आया और इस पे टैक्स कितना आया वो पता करना पड़ेगा। अब हमारे बच्चों ने <laughs> बहुत एक्स्ट्रा दिमाग लगा के क्या किया, पहले उसको अलग अलग कर दिया, पर ऐसा नहीं करना है बेटा। हम क्या करना पड़ेगा, हमको जो टैक्स आया है ना इसका, इसको बाइफर्केट करना पड़ेगा, टैक्स को बाइफर्केट करना पड़ेगा रेशियो में। टोटल टैक्स कितना है बताओ, जो बचपन में करते थे अपन, कितना है 72 52 500। टोटल टैक्स है आपका 72 52 500, करेक्ट। टोटल इनकम कितनी है 2 करोड़ 48 लैक्स। तो प्रोपोर्शनेटली बाइफर्केट करेंगे अपन, कैसे करेंगे बताओ। अभी इसका टैक्स कितना बनता है अपना, इसका बनेगा अपना टैक्स कितना है 72 52 500 इंटू कितना 230 डिवाइड बाय 248, करेक्ट। और इसका टैक्स कितना बनेगा बेटा, 72 52 500 into 18 lakh divided by 248, correct. अब निकालो टैक्स कितना है इसका, 67 26 108.87, तो इसको अपन बोल दें 67 26 109, ठीक है। और इसका आएगा 526 391, करेक्ट। अब ये अपना टैक्स निकल गया कितना, कितना काय पे टैक्स निकल गया अपना, अदर इनकम पे अपना टैक्स निकल गया कितना, sixty seven twenty six one zero nine, ये अपना अदर इनकम पे टैक्स निकल गया। और डिविडेंड पे अपना टैक्स कितना निकला, five twenty six three ninety one. बेटा आपने जो किया था ना एक बार, कौन, कौन किसने किया था, कहाँ गया, हम्म, ज्योति ने क्या किया सर, फर्स्ट टेन लाख में डिविडेंड को ले लिया, ठीक है, और बचे हुए एट, एट लाख को थर्टी परसेंट पे ले लिया, मतलब इनने ये एटीन लाख का स्लैब रेट ये डिविडेंड में खत्म कर दिया। ऐसा नहीं कर सकते बेटा, जब पूरी नॉर्मल स्लैब रेट आपकी नॉर्मल स्लैब रेट की इनकम है ना, उसमें पूरा टैक्स साथ में निकालना पड़ेगा आपको। कहाँ गया, हम्म, पूरा टैक्स साथ में निकालना पड़ेगा आपको, और फिर टैक्स को in the ratio of income bifurcate करना पड़ेगा, समझा। तो ये आपका आया six seven twenty six one zero nine और इसमें five twenty six three ninety one. अब निकालो सरचार्ज। अब इस पे सरचार्ज कितना लगाओगे आप, इस पे ट्वेंटी फाइव परसेंट सरचार्ज और इस पे लगाओगे फिफ्टीन परसेंट सरचार्ज, समझा। तो निकालो sixty seven twenty six one zero nine पे twenty five percent, sixteen eighty one five twenty seven, ठीक है, और इस पे fifteen percent, seventy eight nine fifty nine. बेटा टैक्स नहीं सरचार्ज निकाल रहे हैं अपन, इसलिए राउंड ऑफ नहीं कर रहे, राउंड ऑफ आखिरी में होता है एकदम। अभी अपन कैलकुलेशन के ईज के लिए राउंड ऑफ कर रहे हैं बस, ठीक है। अपन वो राउंड ऑफ करके लेंगे पूरा, इसलिए अपन नहीं कर रहे, ठीक है। अभी कैलकुलेशन के ईज के लिए कर रहे हैं सिर्फ ये, ठीक है। तो sixteen eighty one five twenty seven आपका आया सरचार्ज, किस पे, अदर इनकम पे, और डिविडेंड पे इतना सरचार्ज आया अपना। इसका कलर चेंज कर देता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पे सरचार्ज आप, आपका आया इतना। अब यहाँ पे दो सरचार्ज और ऐड कर दो, यहाँ पे ये कौन से कौन से है, टोटल कर लो इसका कितना हुआ, टोटल अपना सरचार्ज कितना आया? Eighteen twenty one nine eighty six. अपना टैक्स कितना आया था देखो यहाँ पे, अपना टैक्स ये आया है seventy two fifty two five hundred plus three lakh plus one lakh ten thousand, right, seventy six sixty two five hundred plus अपना सरचार्ज कितना आया बताओ, eighteen twenty one nine eighty six. Add करो टोटल, ये अपना आया ninety four eighty four four eighty six. इस पे फोर परसेंट सेस ऐड कर लो, three seventy nine three seventy nine, ये हुआ बेटा ninety eight sixty three eight sixty five, which will be rounded off to ninety eight sixty three eight seventy. ये आपका आंसर आएगा, बता दो मुझे आंसर आया क्या और समझा क्या, मुझे बता दो एक बार। किसी को कोई डाउट है क्या बता दो इसमें, ठीक है, और समझा कि नहीं बताओ अच्छे से। बेसिकली ये क्वेश्चन का मोटिव क्या था, मतलब क्या समझने का, कि भैया डिविडेंड जो है ना, एक डिविडेंड जब से इन्होंने डिविडेंड पे हायर सरचार्ज लगवाना बंद किया है तब से क्या नाटक हो गया, तब से ये नाटक हो गया कि सर अब डिविडेंड भी काय में आ गया, डिविडेंड भी फिफ्टीन परसेंट सरचार्ज में आ गया, पर उसका टैक्स का नेचर क्या है, इनकम का नेचर क्या है, नॉर्मल नेचर है उसका, इनकम का नॉर्मल नेचर है, उसकी इनकम टैक्स तो नॉर्मल स्लैब रेट पे होती है पर सरचार्ज फिफ्टीन परसेंट लगता है, तो हमको टैक्स नॉर्मली निकालना पड़ता है, ठीक है, मतलब नॉर्मल इनकम के साथ डिविडेंड को ऐड करके हमको टैक्स निकालना पड़ता है। फिर हम क्या करते हैं, फिर हम उसको बाइफर्केट करते हैं, फिर हम उसको बाइफर्केट कर रहे हैं उस टैक्स को कि डिविडेंड का कितना है और अदर इनकम का कितना है, ठीक है, और डिविडेंड वाले पे फिफ्टीन परसेंट और अदर वाले पे जो भी लगना चाहिए।
राउंड ऑफ बेटा नियरेस्ट टेन में होता है, राउंड ऑफ नियरेस्ट टेन में राउंड ऑफ राउंड ऑफ होता है आपका टैक्स, जो भी टैक्स आता है ना वो नियरेस्ट टेन में राउंड ऑफ होता है, ठीक है। जो यहाँ बीच बीच में राउंड ऑफ किया अपन ने सरचार्ज को, सरचार्ज को बीच में राउंड ऑफ किए हैं, वो सिर्फ अपन ने डेसिमल कम करने के लिए किया, ऐसा होता नहीं है फिलहाल, बस कैलकुलेशन के ईज के लिए किए हैं अपन ने उसको। बेटा राउंड ऑफ कैसे होता है, फाइव, फाइव तक के, फाइव से नीचे वाले लोअर राउंड ऑफ होता है और फाइव और उसके ऊपर वाले अपर में राउंड ऑफ होता है, ठीक है। लेस देन अगर फाइव है ना, one two three four lower ten में होता है राउंड ऑफ, लोअर टेन में, और फाइव एंड अपर वाले होते हैं हायर टेन में, ठीक है। बेटा एग्जाम में आपको जो डेसिमल आ रहा है ना, डेसिमल, डेसिमल पे ही टैक्स निकालना है, ठीक है, उसी को वैसी वैसी ऐड करना है और आखिर में निकालना है। अभी बस अपन ने फॉर ईज सिर्फ यहाँ पे ऐसे राउंड ऑफ किया है, ठीक है। मुझे बताओ कि समझा क्या ये सब, समझा क्या मुझे बता दो एक बार जल्दी से। समझ गया? चलो very good very good very good very good, क्या बात है। चलो I hope अच्छा समझ गया होगा। अब क्या करना है बेटा अपने को, अब हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक हमारा रहेगा और ब्रेक के फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक रहेगा, उसके बाद मिलेंगे अपन। सो लोअर टेन के आगे वन टू थ्री फोर को लोअर में लेना है बेटा। अगर वन टू थ्री फोर है तो लोअर टेन में राउंड ऑफ करते हैं, और अगर फाइव एंड हायर है तो अपर टेन में करते हैं, ठीक है। ओके चलो बेटा हम ब्रेक ले रहे हैं पंद्रह मिनट का, फिर मिलते हैं। Okay see you.